सभी का हमारे यूट्यूब चैनल kanoon ki awaaz में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक letest jujment supreme court द्वारा हाल ही में आया है। उसमें एक आर्मी ऑफिसर की शिकायत, उसकी पत्नी ने आर्मी ऑफिसर की शिकायत की उसके चीफ को। अगर मान लो पत्नी द्वारा उसकी शिकायत गलत आरोप लगाकर कि ये व्यक्ति या ये मेरा जो हस्बैंड है या आर्मी ऑफिसर इस प्रकार का है, वो सारी गलतियां लगाकर उसकी शिकायत उसके आर्मी ऑफिसर के के पास भेज देती है, या लिखित में हो या कैसे भी, तो उस आर्मी ऑफिसर को उसको इतना बड़ा धक्का लगा कि वो एक सीनियर आर्मी ऑफिसर था, उसकी भी इमेज थी अधिकारियों में, उसकी इमेज को गिराने के लिए उसकी पत्नी ने इस प्रकार का जो कृत्य किया है वो उसे आहत करने वाला था। उससे वो आहत होकर उसके मान सम्मान को ठेस पहुंचा है, क्योंकि अगर पत्नी इस प्रकार की किसी पति के साथ अत्याचार करती है या उसकी शिकायत करती है, उस पर गलत आरोप लगाती है या उसके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज कराते हैं, तो वो व्यक्ति क्रुएल्टी के आधार पर, इस प्रकार के अत्याचार के आधार पर वो डाइवर्स ले सकता है। ये कहा है supreme court के इस जजमेंट में। जजमेंट का नाम है जजमेंट का नाम है जॉयदीप वर्सेस भारती जायसवाल। उसमें उस महिला द्वारा उस आर्मी ऑफिसर पर इतने गंदे प्रकार के आरोप लगाए, उसकी शिकायत चीफ से की। इसके बाद में वो आर्मी ऑफिसर आहत होकर तलाक लेने के लिए आवेदन पेश किया निचली कोर्ट में। उस संबंधित कोर्ट ने उस आवेदन को स्वीकार करते हुए डाइवर्स दे दिया। उस डाइवर्स की उस पत्नी ने हाई कोर्ट में लगाया। हाई कोर्ट ने उस निचले जो फरमान था उसे निरस्त कर दिया, पास करके गलत निर्णय दे दिया कि इस प्रकार से क्रुएल्टी नहीं मानी जाती। लेकिन मैं कहना चाहता हूं, अगर कोई व्यक्ति के ऊपर कोई महिला इस प्रकार का अत्याचार करे, गलत आरोप लगाए कि ये व्यक्ति ऐसा है, ये व्यक्ति इस प्रकार का व्यक्ति है, मेरे से इस प्रकार से घृणा करता है, सारी चीज़ें अगर उनकी लिखित में शिकायत है, तो उस अच्छे व्यक्ति, तो आर्मी का ऑफिसर था, उसके इज्जत मान सम्मान कितनी मानहानि हुई होगी। वो व्यक्ति इससे आहत होकर उस महिला के खिलाफ तलाक का केस कर देता है। तो तलाक का केस करने के बाद महिला ने अपना आरोप ये लगाया कि ये व्यक्ति को मैं इसके जीवन, मतलब मैं शादी को बचाने के लिए मैंने ये सब कुछ किया है, तो इस प्रकार की शादी को बचाने के लिए आपने किया है, ये गलत है। तो supreme court में जैसे ही ये मैटर जाता है तो supreme court का ये जजमेंट इसलिए ऐतिहासिक है क्योंकि उस आर्मी ऑफिसर ने ये कहते हुए supreme court में कहा कि मेरे साथ मेरे मान सम्मान को, मैं इतनी बड़ी रैंक का अधिकारी हूँ, मेरी इज्जत को इन्होंने तार तार किया है, मेरी इज्जत पर इन्होंने कीचड़ उछाला है, सारी चीज़ें supreme court में दलील दिए। इस दलील के जवाब में उसकी पत्नी ने कहा कि मैं ये नहीं चाहती थी केवल मैं कि ये रिश्ता बना रहे, ये शादी टूटे नहीं, इसकी वजह से मैंने ऐसा किया है। तो supreme court ने यह कहा है कि आपने जो किया है वो गलत किया है, ये क्रुएल्टी की है आपने। इस क्रुएल्टी के आधार पर उस supreme court ने अपने supreme court ने, हम supreme court के जो भी जजमेंट है उनको मानते हैं। supreme court जो जजमेंट देते हैं वो सोच समझ के देते हैं कि इस प्रकार के जजमेंट अपने संविधान के अनुसार देते हैं। तो उस जजमेंट में यह कहा है supreme court ने कि इस प्रकार की क्रुएल्टी के आधार पर यह डाइवर्स ले सकता है। ये supreme court का जजमेंट था, supreme court ने इस जजमेंट में हवाला दिया। इसलिए दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है, अगर कोई पत्नी इस प्रकार से किसी भी वरिष्ठ व्यक्ति पर, जिस प्रकार आर्मी ऑफिसर पर उन्होंने गलत इल्जाम लगाए, उनकी शिकायत चीफ से किए, तो वो उससे आहत होकर उन्होंने तलाक का केस किया है, डाइवर्स लेने की सोची है। इसलिए दोस्तों अगर कोई व्यक्ति, महिला किसी भी व्यक्ति के साथ क्रुएल्टी करती है, अत्याचार करती है, तो उसके आधार पर वो डाइवर्स ले सकता है। इस निर्णय के आधार पर ये जो जजमेंट दिया है ये बहुत ही अच्छा जजमेंट है। हम इस जजमेंट का सम्मान करते हैं कि हमारा जो संविधान में जो लिखा है उसके आधार पर supreme court जजमेंट देते हैं। समय समय में जो जजमेंट है उसी के आधार पर हमारा संविधान चलता है, उसी के आधार पर हमारा कोर्ट चलता है। इसलिए ये जजमेंट जो दिया है बहुत ही अच्छा है, खासकर पुरुषों को लिए पुरुषों के लिए ये जजमेंट बहुत ही ऐतिहासिक हो सकता है। इसलिए कभी भी पुरुषों के साथ इस प्रकार का क्रुएल्टी की जाए किसी महिला द्वारा या अत्याचार किया जाए तो उसके आधार पर वो डाइवर्स ले सकता है। इसलिए दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपका कीमती समय निकाल कर इस वीडियो को देखें, और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने अच्छी तरह से आपको ये बताया कि अगर कोई महिला किसी भी व्यक्ति की मान सम्मान को ठेस पहुंचाती है, उसकी शिकायत करती है, उसके गलत आरोप लगाते हैं, तो उसके आधार पर, क्रुएल्टी के आधार पर वो अत्याचार करती है, तो उसके आधार पर वो डाइवर्स ले सकता है। ये supreme court का इस जजमेंट है। अगर कि आपके साथ ऐसा होता है तो आप इस जजमेंट का हवाला देकर आप डाइवर्स ले सकते हैं, क्योंकि ये जजमेंट में स्पष्ट कहा है कोई भी महिला अगर किसी भी वरिष्ठ व्यक्ति या पुरुष पर गलत तथ्य या आरोप लगाती है तो उस क्रुएल्टी के आधार पर डाइवर्स मिल सकता है। इसलिए दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।